नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gk tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे जो हमारी एक सीरीज़ है TOP Gk MCQ सीरीज़, और इस सीरीज़ की आज हम 60वीं क्लास यहाँ पर कवर करेंगे। इसमें हम जीके के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को यहाँ पर अतिरिक्त तथ्यों के साथ पूरी डिटेल के साथ कवर करते हुए चलते हैं, जिससे आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन के साथ-साथ आपके कॉन्सेप्ट भी यहाँ पे क्लियर हो जाते हैं। अगर आपने इससे पहले की क्लासेस को नहीं देखा है, आप उनको प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की क्लास को शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, नीति निदेशक तत्वों को निम्नलिखित में से किसने लक्ष्य और आकांक्षाओं का घोषणा पत्र कहा था? तो डीपीएसपी के बारे में किसने क्या स्टेटमेंट दिया है, यह आपसे पूछे जाते रहते हैं। कुछ समय पहले ये उत्तराखंड में भी आपसे पूछा गया था। डीपीएसपी के बारे में डीपीएसपी के लिए कहा कि यह लक्ष्य और आकांक्षाओं का घोषणा पत्र है और इनको धार्मिक उपदेश बताया। किसने ये कहा था? केसी वीहर ने। ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, केटी शाह का भी एक फेमस बयान है डीपीएसपी को लेकर। इन्होंने कहा कि डीपीएसपी एक ऐसा बैंक का चेक है जिसका भुगतान बैंक अपने सुविधा के अनुसार करेगा। वो स्टेटमेंट किसका है? केटी शाह का है। ठीक है, टीटी कृष्णमाचारी की बात करें तो इन्होंने भी एक स्टेटमेंट दिया डीपीएसपी के बारे में। इन्होंने कहा कि यह भावनाओं का एक स्थायी घर है या गोदाम है। आइवर जेनिंग्स की बात करें तो इन्होंने डीपीएसपी को कर्मकांडी आकांक्षा कहा, इसको भी ध्यान रखेंगे। ठीक है, पंचायत से रिलेटेड एक समिति बनाई गई थी, एल एम सिंघवी समिति। तो एल एम सिंघवी के द्वारा भी डीपीएसपी के बारे में एक स्टेटमेंट दिया गया। एल एम सिंघवी ने डीपीएसपी को कहा कि यह संविधान को जीवन दान देने वाली व्यवस्था है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट डीपीएसपी को लेकर के। नेक्स्ट है, भारत में प्रोटेम स्पीकर नियुक्त करने की व्यवस्था किस देश से ली गई है? तो देखिए, आप जानते हैं जब भी संसद का चुनाव होता है या विधानसभा का चुनाव होता है तो उसकी जो पहली बैठक होती है, उस पहली बैठक की अध्यक्षता प्रोटेम स्पीकर के द्वारा की जाती है। प्रोटेम स्पीकर को राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त किया जाता है और इनका मेन काम होता है कि जो नए सदस्य चुनकर आए सभी के सभी सदस्यों को शपथ दिलाते ये हैं। इनको नियुक्त करने की जो व्यवस्था है ये हमने फ्रांस से ली है। ऑप्शन बी सही आंसर होगा। फ्रांस के संविधान से हमने और क्या-क्या लिया है, तो हमने प्रस्तावना में जो स्वतंत्रता, बंधुत्वता, वो सारी चीजें, भ्रातृत्व किससे ली हैं? फ्रांस के संविधान से ली हैं, फ्रांसीसी क्रांति से ली हैं।
नेक्स्ट है, यदि कोई व्यक्ति संसद के दोनों सदनों में चुन लिया जाता है तो उसे कितने दिनों के भीतर यह बताना होगा कि उसे किस सदन में रहना है। देखिए, इसी से मिलता जुलता क्वेश्चन हमने कुछ दिन पहले देखा था। उसमें क्या कंडीशन थी कि कोई विधायक है, ठीक है, यानी विधानसभा का कोई सदस्य लोकसभा के लिए चुना जाए या राज्यसभा के लिए चुना जाए तो उसको दिए जाते हैं चौदह दिन का समय। लेकिन अगर कोई सदस्य लोकसभा के लिए भी चुन गया और राज्यसभा के लिए भी चुना गया, इसको दिए जाते हैं दस दिन का समय बताने के लिए कि आपको किस सदन में जाना है। ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राज्य की कार्यकारी शक्तियां राज्यपाल में निहित होती हैं? तो राज्य का संवैधानिक प्रमुख होता है राज्यपाल और राज्य की कार्यकारी शक्तियां राज्यपाल में ही निहित होती हैं। कौन सा आर्टिकल कहता है? आर्टिकल एक सौ चौवन कहता है। ऑप्शन बी सही आंसर होगा। देखिए, राज्यों में राज्यपाल होगा, यह कहता है आर्टिकल एक सौ तिरपन। राज्य की कार्यकारी शक्तियां राज्यपाल में निहित होंगी, यह कहता है आर्टिकल एक सौ चौवन। राज्य का राज्यपाल की नियुक्ति से रिलेटेड कि उसकी नियुक्ति कैसे होगी, राष्ट्रपति के द्वारा होगी, यह कहता है आर्टिकल एक सौ पचपन। तो पद एक सौ तिरपन में है, शक्ति एक सौ चौवन में है और नियुक्ति एक सौ पचपन में है। इसके बाद एक सौ छप्पन आता है जिसमें पदावधि आती है राज्यपाल की। राज्यपाल के पद के लिए क्या-क्या अर्हताएं हैं, क्या-क्या क्वालिफिकेशन है, वो एक सौ सत्तावन में आती है। पद के लिए क्या-क्या शर्तें हैं वो एक सौ अट्ठावन में आती हैं और राज्यपाल की शपथ एक सौ उनसठ में आती है, ठीक है। नेक्स्ट है, अगर किसी देश का भुगतान संतुलन विपरीत हो गया हो तो उसे किस संस्था से मदद लेनी पड़ती है? यानी अगर किसी देश में लोन की आवश्यकता होती है, उसका जो भुगतान संतुलन है, पेमेंट बैलेंस है, वो बिगड़ जाता है, नेगेटिव हो जाता है, तो उसकी मदद करता है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष। ऑप्शन सी सही आंसर होगा। निम्न में से कौन सी बेरोजगारी तकनीक में परिवर्तन के कारण होती है? तकनीक में परिवर्तन के कारण यानी स्किल मिसमैच के कारण, यानी जो स्किल उस जॉब के लिए चाहिए वो उस स्किल का उपलब्ध ना होना, स्किल मिसमैच के कारण, तकनीक में परिवर्तन होने के कारण जो बेरोजगारी होती है उसे संरचनात्मक बेरोजगारी कहा जाता है। ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। काफी बार ये वाला क्वेश्चन पेपर में पूछा गया है। नेक्स्ट है, सिंधु सभ्यता में कुबड़ वाले सांड की आकृति वाली मुहर की प्राप्ति कहां से हुई है? तो देखिए, कुबड़ वाला सांड, इसकी आकृति हमें कहां से मिली है? इसकी आकृति हमें मोहनजोदड़ो से मिली है। ऑप्शन सी सही आंसर होगा। मोहनजोदड़ो की बात करें तो यह एक सिंधु घाटी का फेमस स्थल है और यह सिंधु नदी के तट पर स्थित है।
वर्तमान में यह पाकिस्तान के लरकाना जिले में स्थित है, ठीक है। मोहनजोदड़ो, मोहनजोदड़ो की खोज राखल दास बनर्जी के द्वारा 1922 में करी गई थी। यहां से हमें कई सारी चीजें मिली हैं, जैसे विशाल स्नानागार, विशाल अन्नागार, कांसे की जो नर्तकी की प्रतिमा है वो भी हमको यहीं से मिली है। इसके अलावा शतरंज की गोटियां, दाढ़ी वाला जो साधु है उसकी प्रतिमा, वो सब हमें यहीं से मिली है। मोहनजोदड़ो का अर्थ क्या होता है? इसका अर्थ होता है मृतकों का टीला, इसको भी ध्यान रखना, ठीक है। नेक्स्ट है, भारत में सर्वाधिक लवणीय मृदा का क्षेत्र किस राज्य में पाया जाता है? तो भारत में सबसे ज्यादा लवणीय मृदा ये गुजरात में पाई जाती है। ऑप्शन बी सही उत्तर होगा। ऋग्वेद में हिरण्य शब्द का प्रयोग किस धातु के लिए किया गया है? तो देखिए हिरण्य शब्द का प्रयोग ऋग्वेद में हमें देखने को मिलता है और ऋग्वेद में इसका इस्तेमाल सोने के लिए, गोल्ड के लिए किया गया है। ऑप्शन बी सही आंसर है। भारत के अंडमान निकोबार में स्थित नारकोंडम ज्वालामुखी किस प्रकार का है? तो देखिए नारकोंडम ज्वालामुखी भारत का ही एक ज्वालामुखी है। दो प्रमुख ज्वालामुखी भारत में स्थित हैं, एक आपका नारकोंडम और एक आपका बैरन ज्वालामुखी। यह आपके अंडमान निकोबार में है और यह एक प्रकार का प्रसुप्त ज्वालामुखी है। ऑप्शन बी सही आंसर होगा। प्रसुप्त ज्वालामुखी ऐसे ज्वालामुखी होते हैं जिसमें अभी हाल ही में तो कोई उद्गार नहीं हुआ, कोई विस्फोट नहीं हुआ, लेकिन भविष्य में कभी भी विस्फोट हो सकता है, ठीक है। ज्यादातर ये शांत रहते हैं लेकिन अंदर से ये एक्टिव रहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, समुद्री व्यापार हेतु कार्टेज पद्धति लागू किसने करी थी? तो देखिए समुद्री व्यापार से संबंधित एक पद्धति है कार्टेज पद्धति, जिसे भारत में पुर्तगालियों के द्वारा शुरू किया गया था। ऑप्शन ए सही आंसर होगा। देखिए पुर्तगालियों ने पूरे समुद्र पर अपना अधिकार कर लिया था जब उन्होंने भारत में अपनी फैक्ट्रियां लगानी शुरू करी। पुर्तगाली खुद को समुद्र का स्वामी कहते थे। ये क्वेश्चन भी आता है, कौन सी यूरोपीय शक्ति स्वयं को समुद्र का स्वामी कहती थी? पुर्तगाली कहते थे। पूरे हिंद महासागर में जो व्यापार होता था उस पर एका अधिकार इन्होंने अपना जमा लिया था और फिर इस एका अधिकार को बनाए रखने के लिए इन्होंने एक पद्धति की शुरुआत करी जिसे कहते हैं कार्टेज पद्धति। इसके तहत यदि कोई देश या कोई भी इंसान अपना जहाज किसी भी एशिया के देश में भेजना चाहता है तो उसे कार्टेज लेना पड़ता था और ये कार्टेज के बदले में उसको कुछ पैसा देना पड़ता था, ठीक है। कार्टेज पद्धति को किसने शुरू किया? पुर्तगालियों ने शुरू किया था। नेक्स्ट है हमारा, किस पेशवा ने अंग्रेजों से बसिन की संधि की थी? तो देखिए अंग्रेजों के साथ बसिन की संधि होती है 1802 में होती है और इसी संधि के तहत सहायक संधि को स्वीकार कर लिया जाता है पेशवा के द्वारा। यह संधि बाजीराव द्वितीय ने करी थी। ऑप्शन डी हमारा सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसी संधि के तहत इन्होंने सहायक संधि को स्वीकार किया और जो पेशवा थे वो अंग्रेजों के संरक्षण में चले गए।
कुछ इंपॉर्टेंट संधियां हैं अंग्रेजों और मराठाओं के बीच में जो लगातार आपसे पूछी जाती रहती हैं। सबसे इंपॉर्टेंट जो संधि है वो आती है आपकी सूरत की संधि। अंग्रेजों और मराठों के बीच में सूरत की संधि कब हुई? सूरत की संधि होती है 1775 में। रघुनाथ राव और अंग्रेजों के बीच में यह संधि होती है। इसके अगले साल एक और संधि होती है पुरंदर की संधि, ये हुई थी 1776 में, ठीक है। इसके बाद एक संधि होती है वड़गांव की संधि, ये भी फेमस है, पेपर में पूछी गई है, सत्रह में होती है। सालबाई की संधि सत्रह सौ बयासी में होती है, सालबाई की संधि। इसके बाद नागपुर की संधि 16 में होती है, ग्वालियर की संधि 17 में होती है और पूना की संधि आपकी 1817 में होती है। सबसे इंपॉर्टेंट संधि मानी जाती है पूना की संधि। ये 1817 में हुई थी और इसी संधि के तहत जो पेशवा का पद था इसको खत्म कर दिया गया था, ठीक है। अंतिम पेशवा भी कौन थे? बाजीराव द्वितीय थे। किस चोल शासक ने गंगा घाटी पर अभियान कर पाल शासक को पराजित किया था? तो गंगा घाटी का अभियान चलाया और एक पाल नरेश को यहां पर पराजित किया। इस शासक का नाम क्या था? शासक का नाम था राजेंद्र प्रथम। ऑप्शन बी सही आंसर होगा। देखिए एक चोल नरेश है जिसका नाम है परांतक प्रथम, इसको ध्यान रखिए, ठीक है। स्टार्टिंग से चलेंगे, कॉन्सेप्ट को समझते हुए चले कि कितने महान राजा थे राजेंद्र प्रथम, क्यों इनसे ज्यादा क्वेश्चन आते हैं। एक चोल राजा हुए जिनका नाम था परांतक प्रथम, ठीक है। इनकी एक लड़ाई होती है राष्ट्रकूट के शासक कृष्ण तृतीय के साथ। उस लड़ाई को कहा जाता है तक्कोलम का युद्ध। इस तक्कोलम के युद्ध में जो ये परांतक प्रथम थे ये पराजित हो जाते हैं कृष्ण तृतीय के हाथों, और इसकी पराजय के बाद चोल वंश का अवनति काल शुरू हो जाता है। क्वेश्चन आता है चोल वंश का अवनति काल किसके काल में शुरू हुआ? परांतक प्रथम के काल में। कौन सा युद्ध था? तक्कोलम का युद्ध था। इसके बाद लगभग 30 वर्षों तक ये टाइम पीरियड उनका चलता है, अवनति काल चलता है, ठीक है। लगभग कितना? नौ सौ तिरपन में वो पराजित होता है, नौ सौ चौरासी पिचासी तक ये चलता है। नौ सौ पिचासी में राजा बनते हैं राजेंद्र प्रथम, और चोल शक्ति को पुनः जीर्णोद्धार करने का श्रेय किसको जाता है? राजेंद्र प्रथम को जाता है। इनके शासन को चोल काल का महानतम काल माना जाता है, ठीक है। राजेंद्र प्रथम के द्वारा गंगा घाटी का अभियान किया गया और पाल शासक महिपाल को पराजित किया गया। किस पाल शासक को पराजित किया था? महिपाल को। सबसे पहले श्रीलंका जीतने वाला भी कौन था? राजेंद्र प्रथम, ठीक है। तंजौर के अंदर जो बृहदेश्वर मंदिर है, जिसे राजराजेश्वर मंदिर कहते हैं, उसका निर्माण भी किसने करवाया था? राजेंद्र प्रथम, ठीक है। तो राजेंद्र प्रथम काफी इंपॉर्टेंट शासक हैं। हमने दो राजाओं के बारे में डिटेल में बात करा। जो हमारी मध्यकालीन वाली सीरीज है उसमें हमने चोल साम्राज्य के बारे में और इन सभी राजाओं के बारे में और ज्यादा डिटेल में वहां पर बात करी थी।
नेक्स्ट है, फुतुहात ए फिरोज शाही पुस्तक के लेखक कौन है? तो एक फेमस रचना फुतुहात ए फिरोज शाही, इसे फिरोज शाह तुगलक के द्वारा लिखा गया है। Option D. भूमिदान का प्रथम साक्ष्य किस अभिलेख में मिलता है? तो देखिए भूमिदान का जो हमें प्रथम साक्ष्य मिलता है वो मिलता है नानाघाट अभिलेख में। ऑप्शन बी सही आंसर होगा। एक क्वेश्चन आता है कि भूमिदान देने की जो प्रथा थी किसके काल में शुरू हुई? तो इस प्रथा की शुरुआत होती है सातवाहन राजाओं के काल में, और सातवाहन राजाओं का ही एक अभिलेख है नानाघाट अभिलेख, जिसमें हमें भूमिदान देने का स्पष्ट प्रमाण मिलता है। तो भूमिदान देने की प्रथा की शुरुआत पूछेगा तो सातवाहन कहेंगे, अभिलेख पूछेगा तो नानाघाट अभिलेख कहेंगे। कई बार क्वेश्चन पूछ लेता है नानाघाट अभिलेख किस वंश का है, तो आप सातवाहनों के बारे में बताएंगे। ठीक है, सातवाहनों की भाषा, राजकीय भाषा क्या थी पूछी जाती है। इनकी राजकीय भाषा प्राकृत थी और इनकी लिपि ब्राह्मी थी। ठीक है, नेक्स्ट है, विजयनगर साम्राज्य की मुद्रा का नाम क्या था? तो विजयनगर साम्राज्य में मुद्रा का, का नाम था पैगोड़ा। पैगोड़ा नाम की स्वर्ण मुद्रा यहां पर चलती थी। नेक्स्ट है, सार्क का मुख्यालय कहां पर स्थित है? तो सार्क की अगर हम बात करें, इसका हेडक्वार्टर काठमांडू में है। ऑप्शन ए सही आंसर होगा। वर्तमान में सार्क के आठ देश हैं। 1985 में बना था। इसका पहला सम्मेलन उन्नीस सौ पिचासी में बांग्लादेश की राजधानी ढाका में हुआ था। भारत में सार्क का पहला सम्मेलन उन्नीस सौ छियासी में दिल्ली में हुआ था। वैश्विक प्रतिस्पर्धात्मक रिपोर्ट किसके द्वारा प्रकाशित की जाती है? तो जो वर्ल्ड कॉम्पिटिटिवनेस रिपोर्ट है इसे कौन जारी करता है? इसे वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, विश्व आर्थिक मंच के द्वारा जारी किया जाता है। राष्ट्रपति पर महाभियोग संसद की एक, तो देखिए राष्ट्रपति पर जो महाभियोग लगाया जाता है, महाभियोग की प्रोसेस हमने अमेरिका से ली है। राष्ट्रपति पर जो महाभियोग लगता है यह एक अर्धन्यायिक प्रक्रिया है। कैसी प्रक्रिया है? अर्धन्यायिक प्रक्रिया। ऑप्शन डी सही आंसर होगा। नेक्स्ट है, राग गोविंद की रचना किसने करी है? तो राग गोविंद की बात करें, हिंदी का एक क्वेश्चन है, राग गोविंद की रचयिता है मीराबाई। ऑप्शन बी सही आंसर होगा। मीराबाई के चार प्रमुख ग्रंथ जिनके नाम आपको पता होने चाहिए जो पेपर में आते हैं। पहला है आपका नरसो महतो, ठीक है, नरसी महातो। दूसरा है इनका गीत गोविंद, तीसरा है इनका राग गोविंद और चौथा है इनका राग सोरठा। इन चारों को आपने याद करना है, पेपर में पूछी जाती रचनाएं हैं। ठीक है, किसकी रचनाएं हैं? मीराबाई की रचनाएं हैं। तो फ्रेंड्स ये था हमारा जो हमारी सीरीज है TOP Gk MCQ सीरीज, और आज हमने इसमें इसकी साठवीं वीडियो को यहाँ पर कवर किया। हर वीडियो में हमने इसी प्रकार जीके के क्वेश्चंस को डिटेल के साथ कवर किया है, कॉन्सेप्ट के साथ कवर किया है, जिससे आपको सिर्फ क्वेश्चन आंसर ना करना पड़े, आपके एक जगह पर एक जैसे क्वेश्चन सब आपको मिल जाएं। उम्मीद करता हूं आपको ये सीरीज़ पसंद आ रही होगी, वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो Subscribe करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। जो हमारी राष्ट्रीय आंदोलन वाली सीरीज है उसका नेक्स्ट वीडियो आपको कल देखने को मिलेगा, जिसमें हम मोर्ले मिंटो सुधार के बारे में और मुस्लिम लीग के बारे में बात करेंगे। Thank you friends.